नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में और मैं गिरिराज सर। आज हम स्टार्ट करते हैं कुछ IMPORTANT QUESTIONS जो कि competitive exams में पूछे जाते हैं, उनको आज हम डिस्कस करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप हमारी application google play store से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर live online classes and test series study material आप प्राप्त कर सकते हैं। Live classes ADA, SADO, AFO, RAEO, NSC and all other agriculture competitive exams. और जो भी entrance exam होते हैं, JRF, BHU, MSc entrance exam, उन सब का भी स्टडी मटेरियल आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। आप मुझे मेरे ट्विटर चैनल, इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा contact number nine one three one three eight seven two zero four, इस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है। आप हमारी टेस्ट सीरीज भी परचेज कर सकते हैं। IBPS-AFO full length test series fifty mains के लिए पचास टेस्ट हैं जस्ट टू नाइन्टी नाइन में आप स्टोर से परचेज कर सकते हैं। और RAEO SADO test series है जो कि सिक्स मंथ के लिए चार सौ निन्यानवे रुपये में, जिसमें सौ agriculture प्लस सौ सीट सौ सी सेट के क्वेश्चन आएंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में टेस्ट सीरीज होगी। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, a bullock supply on on an average of horse power for a period of eight hours per day, कि एक दिन में आठ घंटे में एक बैल कितनी औसत अश्व शक्ति प्रदान करता है। एक बैल अगर दिन में आठ घंटे काम करता है तो कितनी हॉर्स पावर के बराबर वो काम करता है। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है बी, पॉइंट फाइव एच पी। कितना सप्लाई करता है वो, पॉइंट फाइव एच पी के इक्वल हॉर्स पावर के इक्वल क्या करता है वो काम करता है। Next second question number second है, the ratio of run off to the volume of a precipitation received in a catchment area is known as. क्या कह रहा है दोस्तों कि जो रन ऑफ होता है वो और प्रेसिपिटेशन कितना होता है। प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश कितनी होती है और कितना पानी बह के बाहर निकलता है, रन ऑफ, इन दोनों का जो रेशो होता है, अनुपात होता है। जलग्रहण क्षेत्र में प्राप्त वर्षा की मात्रा मीन प्रेसिपिटेशन कितना हुआ वो और कितना रन ऑफ हुआ है, कितना रन ऑफ हुआ है, इन दोनों की मात्रा को क्या बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होता है दोस्तों option number B, run off coefficient कहते हैं। क्या पूछ रहा है कि कितना प्रेसिपिटेशन हुआ है पी, ठीक है, और कितना रन ऑफ हुआ है आर, ठीक है, इन दोनों का जो अनुपात है क्या कहलाता है। प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश कितना हुई है वो और कितना बहकर बाहर निकला, इन दोनों का अनुपात क्या कहलाता है, रन ऑफ कोफिशिएंट कहलाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा, seed rate quintal per hectare of medium duration potato. एक मीडियम ड्यूरेशन पोटैटो की आपको सीड रेट बताना है क्विंटल पर हेक्टेयर में। देखो जनरली हम जो पोटैटो जो लगाते हैं एज ए ट्यूबर में लगाते हैं, ठीक है, पोटैटो के क्या लगाते हैं, ट्यूबर्स लगाते हैं। आपने बताया होगा ट्यूबर्स में आई होती है, three word eight one word I लगाते हैं हम। तो ट्यूबर्स जो लगाते हैं उनका वेट, तो अगर आपसे क्विंटल में पूछा जाए तो क्विंटल में करेक्ट आंसर होता है पंद्रह से लेके बीस क्विंटल पर हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में इतने आलू लगाए जाते हैं। मीडियम कितने, पंद्रह से लेके बीस quintal per hectare seed rate होती है।
Option question number three, the term monsoon is derived from. Monsoon शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। मानसून शब्द अरेबिक भाषा से लिया, किससे लिया गया है? अरेबिक भाषा से लिया गया है। Question number five, the correct combination of pea variety, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों पी की कौन कौन सी वैरायटी है? तो देखो पहला ऑप्शन है अर्किल, ये पी की वैरायटी है। म्यूटोरर पी की वैरायटी है। अपर्णा पी की वैरायटी है। देखो अपन ऑप्शन नंबर बी चेक करते हैं, अपर्णा पी की है लेकिन अवरोधी ग्राम की है। रचना ये मटर की है लेकिन ये इसमें ऑप्शन गलत हो गया। अपर्णा ये मटर की है, ये मटर की है, लेकिन पूसा बरसाती काउपी की है। तो ऑप्शन नंबर पहला सही है, ऑप्शन नंबर पहला सही है क्योंकि यहाँ तीनों वैरायटी किसकी है? मटर की है। Next question number six, Psilonon dactylon and Cyperus rotundus are the, किस प्रकार के वीड्स होते हैं? दूब घास और मोता किस प्रकार के? तो देखो दोस्तों दोनों क्या होते हैं? मोनोकोट होते हैं बट दोनों पेरिनियल होते हैं। कैसे होते हैं? पेरिनियल एंड मोनोकोट, बहुवर्षीय और एक बच, एक बीजपत्री होते हैं। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि साइलोनॉन डेक्टाइलोन दूब ग्रास किस प्रकार का खरपतवार है? Perennial and monocot. Next question number seven, on slopy dry land the place of Vigna mungo in strip cropping will be on. जब हम किसी स्लोप पर क्या कल्टीवेशन करते हैं तो विग्ना जो मूंगो होती है, ठीक है, विग्ना मूंगो जब हम उड़द, कहने का मतलब उड़द को कहाँ पर लगाते हैं? स्ट्रिप क्रॉपिंग में स्लोप पर हम स्ट्रिप क्रॉपिंग करते हैं तो विग्ना मूंगो को स्लोप पर कहाँ लगाते हैं? Top of the slope, middle of the slope. तो इसका करेक्ट आंसर होता है दोस्तों bottom of the slope. Slope के बॉटम में क्या लगाता है? ढलान के नीचे लगाया जाता है, जिससे कि रन ऑफ कम से कम हो, जिससे रन ऑफ से जो सोइल का लॉसेस होता है वो कम से कम हो। क्वेश्चन नंबर आठ अगला डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, the ratio of crop yield to the total amount of water used for irrigation is called. बहुत IMPORTANT QUESTION है दोस्तों, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि सिंचाई के लिए उपयोग की जाने वाली कुल पानी की मात्रा एवं फसल की उपज का अनुपात को, दोस्तों ये पूछ रहा है वाटर यूज एफिशिएंसी, तो इसका करेक्ट आंसर है water use efficiency. Water use efficiency क्या होती है? वाई अपॉन डब्ल्यू आर। क्या होती है? W R. Means crop yield कितने लिखी और वाटर रिक्वायरमेंट कितना है, कितने उपज निकली और कितनी वाटर रिक्वायरमेंट होती है, इन दोनों के अनुपात को क्या कहते हैं? तो पानी की उपयोग दक्षता, वाटर यूज एफिशिएंसी कहते हैं। वाटर यूज एफिशिएंसी दोस्तों सबसे ज़्यादा होती है फिंगर मिलेट की, सबसे कम होती है राइस की। क्वेश्चन नंबर नाइन अगला डिस्कस करते हैं। रोटेशनल इंटेंसिटी 150 किस फसल चक्र में the rotational the crop rotation having 150 rotational intensity. आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से बताना है कि किस फसल चक्र में क्रॉप रोटेशनल इंटेंसिटी जो होती है वो 150 परसेंट होगी। तो दोस्तों इसमें पहला ही ऑप्शन है जहाँ पर 150 होगी। कैसे होगी? नंबर ऑफ क्रॉप्स कितनी है? एक दो तीन। नंबर ऑफ क्रॉप्स कितनी है? तीन है।
और यहाँ पर टाइम कितना लग रहा है, राइस को खरीफ सीजन में लगाते हैं, ठीक है। इसको कब लगाते हैं, इसको हम पी को रबी सीजन में लगाते हैं, फिर ये अठारह महीने का रहता है, तो ये टोटल कितना हो जाएगा 150। अगर आप डिवाइड करोगे, ठीक है, अगर आप किसको डिवाइड करेंगे, टोटल नंबर ऑफ क्रॉप कितनी है तीन, आ रहा समझ, और ईयर कितने हो गए, ईयर होगा यहाँ पर ईयर टू, तो डिवाइड करोगे आप थ्री बाई टू अपॉन, तो कितना आ जाएगा वन फिफ्टी परसेंट। क्वेश्चन नंबर अगला है, which crop is the most drought tolerant, कौन सी क्रॉप ड्रोट टॉलरेंट होती है सबसे ज़्यादा, तो इसका आंसर होता है तारामीरा। कौन सी क्रॉप ड्रोट टॉलरेंट होती है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होता है, तारामीरा होता है। Question number eleven, the dhurrin is synthesised in, dhurrin का निर्माण कहाँ होता है? धुरिन का निर्माण दोस्तों ये सोरगम के अंदर होता है। सोरगम में कहाँ पर रूट्स जो होती हैं, सोरगम में जो रूट्स होती हैं वो वहाँ पर क्या होता है, धुरिन का निर्माण होता है, ठीक है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, कपास में डिलिंटिंग प्रक्रिया मदद करती है। दोस्तों पूछा गया है delinting of cotton helps in, cotton में जो डिलिंटिंग करते हैं हम वो किसमें हेल्प करता है, ग्रेडिंग ऑफ सीड्स में, पहला ऑप्शन दिया गया है क्या ग्रेडिंग ऑफ सीड में हेल्प करता है, करेक्ट आंसर सही है। Killing of hibernating bollworms larvae and disease pathogen, ये भी करेक्ट है। क्यूकर जर्मिनेशन, ये भी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ दीज. कि डिलिंटिंग जो प्रोसेस होती है कॉटन के अंदर हम किससे करते हैं, concentrate H two S O four से। किससे करते हैं दोस्तों, concentrate H two S O four से किया जाता है, जो कि ग्रेडिंग में हेल्प करती है। मीन्स सीड क्या हो जाएगा, साफ हो जाएगा। जो भी इस एसिड के द्वारा सीड के अंदर जो भी हाइबरनेटिंग स्टेज होंगी बॉलवॉर्म की, वो भी क्या हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी। और जिससे जर्मिनेशन में क्या होता है, फास्ट होता है। तो करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ दीज. अगला question, the period expressed in number of days for which irrigation water is supplied to a crop represent the water. किसी फसल की सिंचाई के लिए कितने दिनों में पानी की आपूर्ति की जाती है, वह अवधि क्या कहलाती है? हमको क्रॉप को परिपक्वता करने के लिए मीन्स मैच्योरिटी लाने के लिए कितने दिन तक इरिगेशन देना होता है, तो इसको कहते हैं दोस्तों वेस। क्या कहते हैं उसे हम, वेस कहते हैं। नंबर ऑफ डेज की बात करते हैं तो इसे क्या कहते हैं, वेस कहते हैं। अगला ऑप्शन, अगला क्वेश्चन है पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड कौन सा है? तो दोस्तों पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड, तो इसका करेक्ट आंसर है प्रोपानिल। प्रोपानिल जो भी है वो क्या पोस्ट इमरजेंस है। फ्लूक्लोरिन जो है वो पीपीआई है, फ्लूक्लोरिन आपको पता है पीपीआई है, ठीक है। एट्राजिन एलाक्लोर क्या है, प्री इमरजेंस है। तो यहाँ पर पूछा गया पोस्ट इमरजेंस कौन सा, पोस्ट इमरजेंस प्रोपानिल होता है। अगला question number fifteen, the Indian Society of Agronomy was establish. तो इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी 1955 के अंदर स्टैब्लिश हुई new Delhi. Question number sixteen, A soil sample weighted 20 gram when wet and 16 gram when oven dry, what would what would be the moisture content in soil? यहाँ पर पूछा गया है कि नमी की मात्रा कितनी होगी। एक मिट्टी के नमूने का वजन 20 किलो था जब वह गीला था और 16 ग्राम था जब वो सुखाने के बाद 16 ग्राम था, तब बताओ कि मिट्टी में मॉइस्चर कंटेंट कितना होगा। तो दोस्तों कैसे निकालते हैं, देखो पहले वेट कितना था, पहले वेट था 20, पहले कितना था 20, ठीक है, फिर minus sixteen gram upon sixteen, upon sixteen into hundred, इस प्रकार से निकालेंगे। तो दोस्तों कितना आएगा, तो चार अपॉन सिक्सटीन, यहाँ पर इसको अपन करेंगे तो four upon sixteen, four upon sixteen into hundred, तो फोर को अपन सिक्सटीन से काटेंगे तो चार एकम चार, चार चौक सोलह, और चार को पच्चीस से काटेंगे तो कितना आंसर आएगा, पच्चीस। कितना आएगा, पच्चीस। तो अपन को पहले क्या निकालना होता है कि जो गीला, जो वेट सोइल है, ठीक है, वेट सोइल जो है उसका वेट कितना है, फिर ओवन ड्राई के उसको माइनस कर देना है और नीचे ओवन ड्राई सोइल का वेट लिखना है। मीन्स ऊपर किसका वेट आएगा, दोनों का डिफरेंस आएगा, नीचे क्या आएगा, नीचे ओवन ड्राई सोइल का वेट आएगा इंटू हंड्रेड, और इस तरह आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The upper limit of soil moisture availability, बहुत IMPORTANT question है। Upper limit soil moisture availability की अपर लिमिट कौन सी होती है, तो दोस्तों फील्ड कैपेसिटी। कौन सी होती है, फील्ड कैपेसिटी को हम क्या कहते हैं, मॉइस्चर अवेलेबिलिटी की अपर लिमिट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सॉइल पीएच, दोस्तों सॉइल पीएच क्या एक्टिव एसिडिटी होती है। सॉइल पीएच जो है या रिजर्व एसिडिटी होती है, एक्टिव प्लस रिजर्व होती है, या आयोनिक कंसंट्रेशन। दोस्तों सॉइल एसिडिटी जो होती है, सॉइल पीएच जो होती है एक्टिव एसिडिटी के कारण, H plus के कारण होती है, एक्टिव एसिडिटी के कारण सॉइल पीएच होती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। White bud of maize is caused due to the deficiency of, मक्का में जो सफ़ेद कली का बीमारी होती है ये किसकी कमी से होती है, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होता है जिंक। इसका करेक्ट आंसर क्या है, जिंक की कमी से होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न में से कौन सा एक उर्वरक नाइट्रोजन उर्वरक जो होता है ऑर्गेनिक नेचर का है, the only organic nitrogen fertiliser. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है यूरिया। यूरिया क्या होता है, यूरिया ऑर्गेनिक नेचर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, question number twenty one, Olsen method is used is to determine the available in soil. Olsen method का यूज किस पोषक तत्व, किस न्यूट्रिएंट को डिटर्मिनेशन के लिए किया जाता है सोइल के अंदर, तो इसका करेक्ट आंसर होता है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस के डिटर्मिनेशन के लिए हम ओल्सन मेथड का यूज करते हैं दोस्तों। Question number twenty two, the bulk density is highest in, किस प्रकार की सोइल में बल्क डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों बल्क डेंसिटी सबसे ज़्यादा किसकी होती है, तो बल्क डेंसिटी सबसे ज़्यादा सैंडी सोइल की होती है। तो बल्क डेंसिटी होती क्या, weight of the oven dry soil, जो ओवन ड्राई सोइल है उसका वेट अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम किसका, सॉलिड प्लस पोर, Solid space plus pore space दोनों के वॉल्यूम जो होते हैं नीचे लेके जाते हैं, ऊपर क्या लगा जाता है, वेट लगा जाता है किसका, तो ओपन ड्राई सोइल का। तो दोस्तों नॉर्मल सोइल जो होती है उसकी जो बल्क डेंसिटी होती है वो कितनी होती है, 1.33। नॉर्मल सोइल की वन जो क्या होती है 1.33 ग्राम पर सीसी नॉर्मल सोइल की बल्क डेंसिटी। सबसे ज़्यादा किसकी होती है, सैंडी सोइल की, क्योंकि सैंडी सोइल का जो वॉल्यूम होगा वो कम होगा क्योंकि पोर स्पेस कम होंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर सैंडी सोइल की कितनी होती है, वन पॉइंट, सैंडी सोइल की one point six zero, one point. सबसे कम किसकी होती है, क्ले सोइल की। क्यों? क्योंकि हाईएस्ट पोर स्पेस किसमें होते हैं, क्ले सोइल में। अगर पोर स्पेस ज़्यादा होंगे तो वॉल्यूम ज़्यादा होगा और वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो बल्क डेंसिटी कम होगी। तो सबसे कम किसकी होती है, 1.1 होती है क्ले सोइल की। सबसे ज़्यादा किसकी होती है, सबसे ज़्यादा होती है सैंडी सोइल की 1.60। ठीक है दोस्तों, लोमी सोइल की होती है 1.40। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number 23, among the following which is the monophagous pest कौन सा है? आपको बताना है। चार पेस्ट, इंसेक्ट पेस्ट दिए गए हैं, इनमें से कौन सा मोनोफैगस पेस्ट है? तो दोस्तों मोनोफैगस पेस्ट कौन सा है, yellow stem borer of rice. ये अकेला क्या है, मोनोफैगस पेस्ट है। ये रेड हरी कैटरपिलर तो क्या है, ये तो पॉलीफेगस है, ये क्या है, पॉलीफेगस है। मोनोफैगस पेस्ट इनमें से ओनली कौन सा है, yellow stem borer of rice. क्या होता है, राइस का ही मोनोफैगस पेस्ट है। मोनोफैगस का मतलब कि ये सिर्फ किस पर अटैक करेगा, ये सिर्फ और सिर्फ राइस पर ही अटैक करता है। Question number 24, desert locust is known है, डेजर्ट लोकस्ट का नाम क्या होता है? तो डेजर्ट लोकस्ट दोस्तों क्या कहते हैं, सिस्टोसेरा ग्रेगेरिया। डेजर्ट लोकस्ट का साइंटिफिक नेम क्या होता है, सिस्टोसेरा ग्रेगेरिया होता है। लोकस्टा माइग्रेटरी है जो नाम होता है ये किसका होता है, माइग्रेटरी लोकस्ट का होता है। पटंगा सक्सिनिस्ट ये किसका होता है, बॉम्बे लोकस्ट का होता है। ये किसका होता है, बॉम्बे लोकस्ट का होता है। और करेक्ट आंसर क्या है, डेजर्ट लोकस्ट जो होता है इसका करेक्ट आंसर होता है सिस्टोसेरा ग्रेगेरिया। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। Question number 25, the headquarter of central plant protection training institute. Central plant protection training institute का हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ पर है, हैदराबाद के अंदर। कहाँ पर है, हैदराबाद के अंदर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 26, nuclear polyhedrosis virus NPV is the most effective control for. NPV का यूज़ हम बायोलॉजिकल कंट्रोल में करते हैं। एनपीवी का यूज किसमें, बायोलॉजिकल कंट्रोल में। NPV is use in biological control. तो एनपीवी का यूज किसमें करते हैं हम, बायोलॉजिकल कंट्रोल में करते हैं। तो एनपीवी जो है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, किसमें, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा जो है इसको कंट्रोल करने के लिए न्यूक्लियर पॉलीहाइड्रोसिस वायरस का यूज किया जाता है। एक बार व्यापम के एग्जाम में पूछा गया था कि इसकी डोज क्या है, तो 250 से लेकर 500 एल ई एक बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसकी जो डोज होती है वो दोस्तों कितनी होती है, 250 से लेके 250 से लेके कितनी, 500, 250 से लेके 500 एल ई, 250 से लेके 500 L E larval equivalent per hectare, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number 27, Rodalia cardinalis has been successful controlling. तो दोस्तों ये बीट बेदालिया बीटल का साइंटिफिक नाम होता है रोडेलिया कार्डिनलिस। इसका यूज एक प्रकार का ये प्रीडेटर है। क्या है दोस्तों ये? ये एक प्रकार का प्रीडेटर है। इस प्रीडेटर का यूज इस कोटनी कोजन स्किल, ठीक है, इस इंसेक्ट को कंट्रोल करने में, किसको, कोटनी कोजन स्किल जो कि मेनली सिट्रस का पेस्ट है, इसको कंट्रोल करने में किया जाता है। ये रोडेलिया कार्डिनलिस वेडालिया बीटल जो होता है एक प्रकार का प्रीडेटर होता है। Question number 28, bagging is recommended for the control of, किस इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए हम बैगिंग करते हैं? तो उसका करेक्ट आंसर होता है अनार बटरफ्लाई को कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, बैगिंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। Question number 29, the brown plant hopper of rice transmit the, जो ब्राउन प्लांट हॉपर होता है वो कौन सी डिजीज को ट्रांसमिट करता है दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर होता है राइस ग्रासी स्टंट बीमारी को क्या करता है, ट्रांसमिट करने का काम करता है। ब्राउन प्लांट हॉपर नीला पर्वता लोगेंस, इसका साइंटिफिक नाम क्या होता है, नीला पर्वता लोगेंस। और टोंगरो वायरस को कौन ट्रांसफर करता है, green leaf hopper. Green leaf hopper जो होता है वो टोंगरो बीमारी, जो टोंगरो डिजीज होती है उसको ट्रांसफ़र करता है, लेकिन brown plant hopper rice grassy stunt को ट्रांसमिट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, कृषि चाणक्य एक पत्रिका होती है, मैगजीन है, इसका पब्लिकेशन किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ICAR के द्वारा। कृषि चाणक्य जो पत्रिका होती है किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? ICAR के द्वारा पब्लिश की जाती है। आई होप आपको समझ में आए होंगे। आप ABHYAAS AGRI ACADEMY YouTube channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दोस्तों कमेंट जरूर करें। आप मुझे बताएं कि क्वेश्चन किस प्रकार लगे आपको, तो इससे मैं नेक्स्ट टेस्ट में आपको अगले अच्छे लेवल वाले क्वेश्चन लेके आऊँ। और जो भी आपको मतलब परेशानी लगती है कि सर आप क्वेश्चनों को ज़्यादा डिस्क्राइब किया करो, हर ऑप्शन को समझाया करो, तो वो भी मैं करूँगा, तो आप कमेंट ज़रूर करें। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।